क्या आपको भी 20-25 mm के स्टोन्स डाइग्नोज हुए हैं आपके अल्ट्रा साउंड या सिटी स्कैन पर और आप भी बड़े परिशान हैं तंग हैं कि ये स्टोन्स कैसे निकलेंगे बिमारी आ तो जाती है बट जानी हुश्किल हो जाती है तो चाहिए इस वीडियो में बात करेंगे कि इन स्टोन्स को हम कैसे निकाल सकते हैं नमश्कार मेरा नाम है डॉक्टर दिपांशु गुपता मैं सीनिर कंसर्टेंट यूरॉलजी एंडरॉलजी हुँ क्योर स्टोन के साथ चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को सबसे पहले हमको यह समझना होगा कि अगर किड्नी स्टोन बन रहे हैं और उसको नेचरल तरीके से हमारे शरीर से निकलना है तो क्या रस्ता रहता है तो देखिए हमारी किड़नी में जितना भी पेशाप बनता है वो सारा पेशाप एक पाइप से होकर गुजरता है उस पाइप को हम यूरेटर बोलते हैं इस यूरेटर की जो चोड़ाई है इंटरल डायमिटर है वो कोई 3-4 मिलिमिटर का होता है तो सारा पेशाप किड़नी से होकर इस पाइप तक जाता है इस पाइप से होते हुए वो पेशाप की थेली तक जाता है तो छोटे पत्थर जो हैं 3 mm, 4 mm, 5 mm तक के भी कही की बार वो अपने आप इस रस्ते से गुज़र के निकल जाते हैं लेकिन अगर पत्थर का साइज 20-25 mm का हो गया है तो जाहिर सी बात है कि इतना बड़ा स्टोन इस पतली सी पाइप से नहीं गुज़र पाता है इसके चलते हम इस पत्थर को निकालना ही पड़ता है अगला सवाल आपका होगा क्या कोई ऐसी दभाईया है जिससे इस पत्थर को हम तोड़-तोड़ के छोटे टुकड़ों में तोड़ दे और जिससे के वह चूराबन के निकल जाए तो इसका जवाब है नहीं ऐसी कोई दवाईया अभी नहीं है जो की इस पत्थर को तोड़ कर छोड़े टुकड़ों में कनबर्ट करते हैं अगर हम 100% स्टोंस की बात करते हैं तो कुल मिलाके 3-4% स्टोंस ऐसे होते हैं जिनको फिर भी दवाईयों से निकाला दा सकता है लेकिन जो आम जनता को जो सब लोगों को स्टोंस बनते हैं वो कैल्शिम उग्जलेट के रहते हैं कैल्शिम उग्जलेट पे दवाईयां असर करती हैं बट ऐसा नहीं है कि वो 20 mm के स्टोंस को 3 mm, 4 mm में कनबर्ट करते हैं इससे कि वो निकल जाए तो ऐसी दवाईयां कहीं पर भी अवलिबल नहीं है ना हमारे अलोटाथी में है ना किसी और फिल्ड ओफ मेडिसिन में है तो इनका करना क्या है तो इन स्टोंस को हमको रिमूव ही करना पड़ता है इनको रिमूव करने के लिए हमारे पास 3 मेथर्ड है सबसे पहला है RIRS RIRS मतलब Retrograde Intrational Surgery इस प्रोसीजर में हम पिशाब के रस्ते से एक बिल्कुल पतली सी दुर्बीन लेकर जाते हैं ये दुर्बीन फ्लेक्सिबल दुर्बीन होती है इसको पिशाब से रस्ते से हम नैच्रल रूट से होते हुए किड्नी तक पूँचाते हैं और फिर लेजर से पूरे पत्थर को तोड़ देते हैं ये टेक्नोलजी 25 mm से छोटे स्टोंस को रिमूव करने के लिए काम में आती है क्योंकि इसमें कोई कट, कोई चीरा, चीरफार नहीं है तो पेशन नेक्स दे ही डिशार्ज हो जाते हैं और बहुत ही जल्दी अपने काम पर जा सकते हैं दूसरा है ESWL या लिथो ट्रिप्सी लिथो ट्रिप्सी यूजूली इतने बड़े स्टोंस में एफेक्टिव नहीं होती है क्योंकि ये इतने बड़े स्टोंस को छोटे छोटे पीस में हो सकता है तोड़े बट ऐसा होता है ऐसा देखा गया है कि इसका स्टों क्लिरेंस रेट सिर्फ साट से सतर परतीशत ही है ऐसा हो सकता है कि स्टोंस किड़नी में ही बचे हुए रह जाएं जो कि आगे चलके दुबारा स्टोन बनाएं तीसरा है मिनी पर्क या PCNL PCNL यूजुली इतने साइज के स्टोन्स के लिए हम इस्तमाल कर सकते हैं अगर वो स्टोन आरायरस से नहीं निकल पा रहा है तो देखे 25 हमें के स्टोन्स most of the times आरायरस से हम निकाल सकते हैं लेकिन 10% ऐधा चांस है कि स्टोन्स की बनावट या किणनी की बनावट ऐसी है जिसमें हम इस्टोन्स को नहीं निकाल पा रहे हैं तो तब हम PCNL को इस्थिमाल कर सकते हैं PCNL में हम कमर से कट लगाते हैं उट कट से पतली सी दुर्वीन को लेकर जाते हैं और किड्नी तक मौचाते हैं फिर महीं से पत्थर को तोड़कर पुरा भार निकाल देते हैं अब ये तीनों टेक्नीक्स हैं जिनसे हम 20-25 हमिन के स्टोन्स को रिमूव कर सकते हैं ऐसी और किड्नी स्टोन्स की वीडियो के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और आप हमें इस्टाग्राम टीबी फोलो कर सकते हैं तक क्योर स्टोन के साथ धन्यवाद